Hello everyone, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप MCA करना चाहते हैं IGNOU से, जी हाँ, Indira Gandhi national open university से अगर आप masters in computer application course करना चाहते हैं तो उस कोर्स की डिटेल्स क्या-क्या हैं, क्या-क्या eligibility Criteria है, Fees structure क्या है, तो वो सब चीज़ें आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ हम बात करते हैं कोर्स की डिटेल पर। दोस्तों MCA कोर्स जो होता है वो IGNOU जुलाई और जनवरी दोनों सेशन में ऑफर करता है। अब जैसे कि आपको पता है कि Indira Gandhi national open university में दो सेशन में एडमिशन होते हैं, जुलाई सेशन में भी होते हैं और जनवरी सेशन में भी होते हैं। तो MCA जो कोर्स है वो चाहे आप जुलाई सेशन में भी कर सकते हो और जनवरी सेशन में भी कर सकते हो। दोस्तों MCA तीन साल का कोर्स है जो कि सेमेस्टर बेस्ड कोर्स है, यानी कि हर सेमेस्टर में आपके, हर साल में आपके दो सेमेस्टर होंगे और हर साल में आपके दो बार एग्जाम होंगे। अगर आप जुलाई सेशन में एग्जाम लेते हो तो दिसंबर में आपका फर्स्ट सेमेस्टर होगा, then next year जून में आपका सेकंड सेमेस्टर होगा। Then इसी तरीके से अगर आप जनवरी सेशन में एडमिशन लेते हो तो फर्स्ट सेमेस्टर आपका जून में होगा, then second semester आपका दिसंबर में होगा। तो MCA जो है वो थ्री ईयर वाला कोर्स है और सेमेस्टर बेस्ड ये प्रोग्राम है। मैक्सिमम टाइम जो आपको मिलेगा इस कोर्स को कंप्लीट करने के लिए वो छः साल मिलेंगे। कई बार क्या होता है कि किसी भी रीज़न की वजह से आप एग्जाम नहीं दे पाते हो, अपना कोर्स कंप्लीट नहीं कर पाते हो, तो मैक्सिमम स्पेम टाइम जो है कोर्स को कंप्लीट करने का वो छः साल है। After completion, after completing one year you will get post graduate diploma in computer application certificate. यानी कि क्या होता है कि जब आप MCA कोर्स का फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर लोगे तो आपको post graduate diploma in computer application का सर्टिफिकेट मिल जाएगा। यानी कि एक साल करके आप उसको छोड़ सकते हो तो आपको PGDCA की डिग्री मिल जाएगी। इसके अलावा हम बात करते हैं दोस्तों कोर्स के ऑब्जेक्टिव की, तो मास्टर्स इन कंप्यूटर एप्लीकेशन जो कोर्स है इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि जो कंप्यूटर टेक्नोलॉजीज होती हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं, उसकी जो थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल नॉलेज होती है, उस नॉलेज को जो भी स्टूडेंट परस्यू कर रहा है MCA कोर्स, तो उस स्टूडेंट को जो थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल नॉलेज होती है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजीज की, उसके बारे में उसको याद करवाना। इसके अलावा दोस्तों हम बात करते हैं इसकी eligibility Criteria की। Eligibility Criteria की अगर मैं बात करूं तो किसी भी डिसिप्लिन में अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है, किसी भी डिसिप्लिन का मतलब है भाई बीए कर रखा हो आपने, बीकॉम प्रोग्राम कर रखा हो आपने, बीएससी कर रखा हो आपने, then you are eligible for MCA course. अब यहाँ पर एक और चीज है, ग्रेजुएशन के साथ साथ ये लोग बोल रहे हैं कि मैथमेटिक्स एज अ सब्जेक्ट आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा होना चाहिए या फिर ग्रेजुएट लेवल पर पढ़ा होना चाहिए। If you have not studied maths then you have to choose BSc twelve course in MCA। तो इसका मतलब दोस्तों ये है कि सपोज करिए आपने ग्रेजुएशन आपकी कंप्लीट है, ठीक है, और आपने मैथमेटिक्स एज अ सब्जेक्ट या तो प्लस टू लेवल पे पढ़ा है या फिर ग्रेजुएशन लेवल पे पढ़ा है, तो उस केस में आप एलिजिबल हो एडमिशन के लिए। तो उस केस में आपको ये B S C twelve course नहीं परस्यू करना। लेकिन आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर ली, ठीक है, लेकिन आपने मैथ्स एज अ सब्जेक्ट ना तो प्लस टू लेवल तक पढ़ा है ना तो ग्रेजुएशन लेवल तक पढ़ा है, तो उस केस में भी आप एलिजिबल हो एडमिशन के लिए। उस केस में दोस्तों आपको मैथ्स एज अ अलग सब्जेक्ट लेना पड़ेगा एमसीए फर्स्ट सेमेस्टर में, जिसकी अलग से थोड़ी फीस एक्स्ट्रा होगी। तो मैथ्स अगर आपने ग्रेजुएट या प्लस टू लेवल पर नहीं भी पढ़ा है तो भी आप एमसीए कोर्स करने के लिए एलिजिबल हो IGNOU से, ठीक है। बस आपको एक एक्स्ट्रा चीज करनी होगी कि फर्स्ट सेमेस्टर में एक आपको एक्स्ट्रा सब्जेक्ट पढ़ने को मिलेगा। Fees structure की अगर मैं बात करूं तो टोटल फीस जो है कोर्स की वो बहत्तर हजार रुपये है, ठीक है, यानी कि सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज है टोटल, जो आपकी सेमेस्टर वाइज पे होगी। जब आप एडमिशन लोगे तो एडमिशन के टाइम पर आपको बारह हजार रुपये पे करने होंगे। देन आपके फर्स्ट सेमेस्टर के पेपर हो जाएंगे, उसके बाद सेकंड सेमेस्टर में आप एडमिशन लोगे तो फिर आपको बारह हजार रुपये पे करने पड़ेंगे। तो इसी तरीके से जो पर सेमेस्टर फीस है वो है आपकी बारह हजार रुपये। Those who will choose BSc 12 course will have to pay 1400 extra in first semester. अब ये BSc 12 course किसके लिए है? जैसे कि मैंने आपको पीछे बताया कि जो बच्चे विदाउट मैथ वाले हैं, यानी कि जिन्होंने प्लस टू लेवल तक या ग्रेजुएशन में मैथ सब्जेक्ट नहीं पढ़ा है, तो वो ऑफ कोर्स एमसी में मैथ सब्जेक्ट पढ़ेंगे फर्स्ट सेमेस्टर में, तो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए चौदह सौ रुपये आपके फर्स्ट सेमेस्टर में एक्स्ट्रा लगेंगे, ठीक है। बाकी एग्जाम का मैंने आपको बताया सेमेस्टर बेस्ड कोर्स है, तो सेमेस्टर मोड में आपके एग्जामिनेशन होंगे, साल में दो बार पेपर होंगे आपके। पेपर्स कौन-कौन से, यानी कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ाए जाएंगे, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक आपको लिंक दूंगा, उस लिंक पर जाकर देख लीजिएगा कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने को मिलेंगे एमसीए कोर्स में। तो दोस्तों यही आज की इस वीडियो में अपडेट थी। आई होप आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर करिएगा। कोई और क्वारीज हो तो कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। अभी के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you.